साथ यो BCA के बाद salary जादा है या फिर BBA के बाद salary जादा है दौनों मैंसे job किसमे जादा है आज मैं आपको पूरी detail में बताने वाला हूं कि आपको BBA करना चाहिए या फिर BCA करना चाहिए दौनों मैंसे कौन सा course best है साथ यदि आप आज की इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो आप decision ले पाएंगे कि BBA best है या फिर BCA best है बी जो वाट ही informative होने वाला है तो वीडियो में तक बने रहीएगा और यदि आप चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल यो सस्क्राइब पर लिजेगा बेल आइकुन को प्रेस कर लिजेगा युकि मैं आपके लिए इसी तरह के information वीडियो लाता रहता हूँ तो सातियों बात करते हैं कि BBA करने के बाद आपको कहां कहां पर जॉब मिलती है और BCA करने के बाद कहां कहां पर आपको जॉब मिलेगी और क्या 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 आपका salary package होगा लेकिन उससे पहले कुछ basic information है वो जान लेते हैं साति दौनों ही आपको क्या है professional degree program है दौनों की अगर duration की बात करें तो आपके तीन साल के professional degree program है दौनों ही semester mode में कराये जाते हैं दौनों में ही आपके 6 semester होते हैं दौनों में जो admission procedure है वो लगबग same होता है बहुत सारी universities में इसके लिए आपका entrance exam conduct कराये जाता है national level पर बात करें तो CET के थूरू भी जो आपका central government university है उसमें आपका admission होता है तो आप CET के थूरू भी आप अपने admission ले सकते हैं और जो आपका state government university है उनमें आपका merit के थूरू और जो आपके private colleges हैं उसमें आपका direct admission हो जाता है दौनों में जो आपके eligibility criteria है लगबख same है यानि कि आपके 12th आपने किसी भी stream से किया हो हो तो आप अपना BBA भी कर सकते हैं और BCA भी कर सकते हैं बस आपको BCA में थोड़ा सा ये होता है कि आपका 10th में math होना अनिवारिय है यदि आपके पास 10th में math नहीं है तो फिर आप BCA नहीं कर सकते हैं और यदि आपके पास 10th में elementary math है तो भी आप अपना BCA नहीं कर सकते हैं ये अगर आपका पास elementary math है या फिर math नहीं भी है तो आप BBA कर सकते हैं, ये आपको benefit मिल जाता है, अब बात करते हैं साथियों कि BBA किसको करना चाहिए और BCA किसको करना चाहिए? साथ यदि आपको computer की field में interest है आपको programming में interest है आपको computer की line में carrier बनाना है इसमें आपको coding सिखाए जाती है आपको java सिखाए जाता है इसमें आपको .net सिखाए जाता है इसमें आपको web development आपको सिखाए जाता है इसमें AI use हो रहा है आज की date में ML यूज हो रहा है इसमें, data science इसमें यूज हो रहा है, तो यानि कि computer की field में यदि आपका interest है, तो आप अपना क्या कर सकते हैं, इसमें आपको थोड़ा सा math भी आना चाहिए, ऐसा निया कि आपको बहुत high-five math होता है, थोड़ा सा low-level का math होता है, जिसमें आपका programming में वो use होत पहले government sector के यदि हम बात करें, तो government sector में साथियो, आपका सभी में इसकी vacancy आती है, जैसे आपका railway में है, आपका UP police, दिल्ली police, यानि कि जितनी भी आपका police में है, सभी में आपका computer operator के लिए आपकी vacancy आती है, आर्वी में इसके लिए vacancy आती है, यानि कि इसमें यदि आप government में भी आपको carrier बनाना है, तो वो भी आप कर सकते हैं, private sector में जितनी भी IT companies है, सभी में इसकी आवशकता है, तो आप BCA करके अपना carrier बना सकते हैं, इसके बाद में बात करें साथियो, BCA के बाद आप अपना MCA भी कर सकते हैं, बात करेंगे अभी average salary package की भी, लिकिन उससे बात कर लेते हैं साथियो BBA की, तो साथियो BBA, यानि कि background business administration, अब ये साथियो किसको करना चाहिए, यदि आपको बोलना अच्छा लगता है, आपको presentation देनी अच्छी लगती है, आपको एदर team leader work करना अच्छा लगता है, तो आप क्या कर सकते हैं, यदि आपको white collar वाली job च ये सब सारी चीज़े इसमें पढ़ाई जाती हैं, इसको करने के बाद आप अपना MBA भी कर सकते हैं, BBA आपको ओनर से भी होता है, आप HR से कर सकते हैं, finance से कर सकते हैं, मार्केटिंग से कर सकते हैं, तो BBA आप अपना ओनर में भी कर सकते हैं, तो BBA करने के बाद आप अपना salary में तो लगबख same है हाँ यहाँ पर option जो job के ज़ादा है वो BCA में ज़ादा option है job के भी ज़ादा option है और salary package भी ज़ादा है तो दौनों के comparison में जो आपका salary की हम बात करें तो BCA का थोड़ा सा क्या होता है अब होता है तो BCA करके आप अपना career बना सकते हैं आपको दौनों में से कौन सा course better लगता है और यदि आप किसी course के बारे में और अधिक जानना चाहते हैं या कोई आपको question है तो आप में से comment box में पूछ सकते हैं मैं जितने जल से जल होगा उसका answer या उस पर वीडियो बनाने की पूरी courses करूँगा और बात करें साथियो average package की तो दौनों का average package यदि किसी आप अच्छे college university से कर लेते हैं तो आपका जो average package है average package की मैं बात कर रहा हूँ वो 8 से 10 लाग के बीच में आपका per year रहता है तो यह है इसका average package तो चलिए साथ ही मिलते हैं आपसे नेक्ट में इस तरीकी information के साथ तब तक के लिए जै हिन चै भारा